जय हिंद एवरीवन। अगर आप भी परेशान हैं कि SSB ट्रेड्समैन का Trade Test और DV तो शुरू हो रहा है, आखिर क्या Trade Test और DV में कहीं फेल ना हो जाऊँ और यहाँ पे Final Cut Off कितनी रह सकती है, अगर पिछली बार के मुकाबले देखा जाए और अब की मुकाबले अगर देखा जाए तो क्या अंतर देखने को मिलने वाला है? क्या पिछली बार के कितना ही अब की बार भी फाइनल नंबर बढ़ेगा या फिर उतने नंबर पर ही बच्चों का सिलेक्शन होने वाला है? तो देखिए, मैं आप सभी को यहाँ पे जानकारी के लिए बता दूं कि आप सभी केवल अपना आंसर की चेक करके अपने नंबर को यहाँ पे जान रहे होंगे कि हमारा कितना नंबर बन रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कोई यहाँ पे रैंक वगैरह जारी किया गया है कि आपका कितना नंबर यहाँ पे बना है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। स्कोर कार्ड यहाँ पे आया ही नहीं है, सिर्फ आप सभी अपना आंसर की देख कर ही यहाँ पे अंदाजा लगा रहे हो कि हाँ हमारा इतना क्वेश्चन सही है तो हमको इतना नंबर यहाँ पे मिला होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे ऑब्जेक्शन वगैरह आप सभी किए होंगे, पता नहीं इसका नंबर आप पाए होंगे या फिर नहीं पाए होंगे, ये भी चीज़ें भी यहाँ पे कंफर्म नहीं है। आप सिर्फ जो आंसर की में आपका नंबर बन रहा था आप सभी उसी पर ही अभी यहाँ पे बिलीव कर रहे होंगे, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर क्या निकल के आ रही है ना, एसएससी जीडी की भर्ती आ जाने के कारण यहाँ पर कुछ प्रभाव पड़ेगा SSB ट्रेड्समैन के ऊपर। आप मेरी बात नहीं समझ पाए होंगे, मैं आपको बता रहा हूँ। SSB ट्रेड्समैन की जो भर्ती है ना, एसएससी जीडी से पहले फाइनल होगी। तो अगर एसएससी जीडी की भर्ती पहले फाइनल होती है, उसके बाद ट्रेडमैन की भर्ती फाइनल हो, तो इससे होगा क्या, कुछ बच्चे एसएससी जीडी में चले जाएंगे SSB ट्रेड्समैन से, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पे SSB ट्रेड्समैन की वैकेंसी पहले फाइनल होगी, उसके बाद जीडी की वैकेंसी फाइनल होगी। तो देखिए यहाँ पर अगर SSB ट्रेड्समैन की वैकेंसी पहले फाइनल होती है फिर जीडी की वैकेंसी फाइनल होती है, तो इस पर SSB ट्रेड्समैन और उसके ऊपर कोई भी खास प्रभाव नहीं पड़ेगा, एसएससी जीडी के ऊपर भी कोई खास प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर एसएससी जीडी वैकेंसी पहले फाइनल हो जाए तब जाके SSB ट्रेड्समैन वैकेंसी फाइनल हो, इस पर SSB ट्रेड्समैन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा हद तक यहाँ पर बेनिफिट देखा जाए कि यहाँ पर लगभग अप्रॉक्स करके कट ऑफ कितनी रह सकती है, क्या पिछली बार से कम देखने को मिलेगा? तो देखिए कुछ ट्रेड ऐसे होंगे जिसमें पिछली बार से भी कम कट ऑफ देखने को मिलेगा और कुछ ट्रेड ऐसे भी होंगे जिसमें पिछली बार से मुकाबले अब की बार कट ऑफ ज़्यादा देखने को मिलने वाला है, क्योंकि एक एसएसबी ही एक ऐसा फोर्स है जो कि ट्रेडमैन की जब वैकेंसी निकालती है तो इसमें स्टेट वाइज वैकेंसी नहीं आती, सिर्फ वैकेंसी ट्रेड वाइज और ट्रेड में भी कैटेगरी वाइज वैकेंसी आती है। बाकी आप सभी किसी भी वैकेंसी उठा के देख लीजिए, चाहे बीएसएफ ट्रेडमैन हो, चाहे यहाँ पे सीआईएसएफ ट्रेडमैन हो, सीआईएसएफ ट्रेडमैन में जोन वाइज भर्ती आती है और बीएसएफ ट्रेडमैन में स्टेट वाइज वैकेंसी आती है, ठीक है। असम राइफल में भी स्टेट वाइज वैकेंसी आती है और किसी भी फोर्स को आप उठा के देख लो एसएसबी को छोड़कर, एसएसबी ही एक ऐसा ट्रेड है, एक ऐसा फोर्स है जिसमें पूरे ऑल ओवर इंडिया को मिलाकर ही बच्चे को कट ऑफ बनाया जाता है। और ये देखा जाए कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा है, क्योंकि एसएसबी चाहता है कि जो बच्चे के, जो बच्चा सर्वप्रथम आएगा, जो बच्चा पढ़ने में तेज होगा, जो बच्चे हर एक चीज़ में बढ़िया होगा, चाहे फिजिकल हो, चाहे मेडिकल हो, चाहे रिटर्न एग्जाम हो, मैं उसी को ही एसएसबी ज्वाइन करने का मौका दूंगा। तो भैया वही तो भर्ती होंगे, पूरे ऑल ओवर इंडिया में जब कट ऑफ बनाई जाएगी तो जब सर्वप्रथम होगा उसी को भर्ती किया जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे बहुत ही अच्छा काम करता है एसएसबी, ठीक है। लेकिन बात रही कट ऑफ को लेकर, तो देखिए कट ऑफ पहले से कोई निर्धारित नहीं करता, लेकिन हाँ एक बात है कि एसएसबी अब की बार जो किया है ना बहुत ही अच्छा किया है। क्या किया है, पिछली बार 1522 पोस्टों में जब एग्जाम हुआ था, जब रिजल्ट आया था, तो उसमें कट ऑफ नहीं दिखाया गया था, कट ऑफ कितना गया। लेकिन इस बार भर्ती में कट ऑफ बता दिया गया कि कट ऑफ कितना गया है, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा काम किया है एसएसबी ने, जिससे कि काफ़ी सारे बच्चे परेशान होते हैं कि मेरा तो इतना नंबर बन रहा था आंसर की में, लेकिन कट ऑफ कट ऑफ पता नहीं कितनी गई है, मुझे पता ही नहीं है। तो अब की बार ये चीज़ें बढ़िया है, कट ऑफ दिखा दिया है। पिछली बार कट ऑफ नहीं बताया था, इस बार कट ऑफ बता दिया, ये बात अच्छी हुई, ठीक है। और ये बहुत अच्छा काम किया एसएसबी ने, ताकि बहुत सारे बच्चों के अंदर जो कंफ्यूजन थी वो चीज़ें भी यहाँ पे दूर हो गई, ठीक है।
अभी यहाँ पे बहुत सारे भाई बता रहे थे कि SSB ट्रेड्समैन का जब रिजल्ट आया तो ये कट ऑफ देखने के बाद यही लग रहा है कि कम से कम 10 नंबर बढ़ सकता है और क्या बढ़ेगा, लेकिन बाकी फोर्स के मुकाबले एसएसबी बहुत अलग है, ठीक है। देखा जाए तो किसी किसी ट्रेड में यहाँ पर हर ट्रेड में बोला गया था कि 20 गुना बच्चे हम बुलाएंगे, एक वैकेंसी पर 20 गुना बच्चा बुलाया जाएगा, ठीक है। मतलब एक वैकेंसी पर 20 बच्चा बुलाया जाएगा, जितनी वैकेंसी है उसी मल्टीप्लाई 20 कर दीजिएगा, ठीक है। लेकिन किसी किसी ट्रेड में बच्चे मिनिमम पास मार्किंग नंबर भी नहीं ला पाए, मतलब उनको 20 गुना बच्चे मिले ही नहीं, उससे भी कम बच्चे बुलाए गए। एग्जाम्पल लेते हैं कुक का, कुक में यहाँ पे कुल मिला के ग्यारह गुना बच्चा बुलाया गया है, मतलब उनको मिले ही नहीं बच्चे। और एसएसबी में एक नया रूल निकल के आ चुका है, पिछली बार भी था, कि जो मिनिमम पासिंग मार्क था वो पचास परसेंट रख दिया गया है। अगर आप जनरल हैं, ईडब्ल्यूएस हैं और ओबीसी हैं तो आपको मिनिमम यहाँ पे 50 परसेंट नंबर लेकर पेपर में आना होगा, वही मिनिमम पास मार्किंग है, ठीक है। और 45 परसेंट नंबर लेकर आना होगा एस सी एस टी को, वही मिनिमम पास मार्किंग है। तो उनको मिनिमम पास मार्किंग पर ही ले जाकर कट ऑफ रखा गया कुछ ट्रेड का, ठीक है। और कुछ ट्रेड का चौवन पचपन भी गया है, इसको लेकर हम ज़्यादा परेशान भी नहीं होते, आपको भी परेशान नहीं होना चाहिए क्योंकि जिस हिसाब से उनको बच्चे मिले होंगे उसी उसी हिसाब से यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। लेकिन जिनका कट ऑफ यहाँ पे पचास गया है, जिनका भी कट ऑफ पचास गया है या फिर एस सी एस टी का पैंतालीस गया है, तो वो सारे बच्चे यहाँ पे समझ लीजिएगा कि उनको पूरे बच्चे नहीं मिले हैं बीस गुना, ठीक है, उनको कम ही मिले हैं। इस प्रकार से आपको कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट देखने को मिल सकता है, ठीक है। अभी आप सबको सिर्फ अपने Trade Test और DV क्वालिफाई करना है, क्वालिफाई कर लीजिएगा, फिर आपकी एक कट ऑफ आएगी, उस कट ऑफ के बेसिस पर मेडिकल के लिए बच्चों को बुलाया जाएगा और वैकेंसी के पाँच गुना बच्चे मेडिकल के लिए बुलाए जाएंगे। अभी जो बच्चा मेडिकल क्वालिफाई होगा उन सभी को यहाँ पर एक लिस्ट जारी की जाएगी और लिस्ट के अकॉर्डिंग ही बच्चों को सिलेक्शन दिया जाएगा, फाइनल सिलेक्शन, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके साथ यहाँ पर होने वाली है। बाकी कट ऑफ को लेकर आप परेशान मत होइए, कट ऑफ आप सभी का बढ़ेगा तो कुछ ट्रेड ऐसे होंगे जिसमें पंद्रह नंबर भी कट ऑफ बढ़ सकता है और कुछ ट्रेड ऐसे होंगे जिसमें दस नंबर ही कट ऑफ बढ़ेगा और कुछ ट्रेड ऐसे भी हैं जिसमें केवल छः और सात नंबर ही बढ़ेंगे। ये मैं आपको आगे आने वाले समय में बता दूंगा कि किस ट्रेड में कितना कट ऑफ यहाँ पे जा सकता है। अप्रॉक्सीमेटली अगर देखा जाए यहाँ पर, अगर आपसे कुक के लिए फॉर्म अप्लाई किए हो तो यहाँ पर हुआ क्या है, जर्नल का जो वैकेंसी था, मतलब जर्नल की कट ऑफ को बताया गया पचास गया है, लेकिन ईडब्ल्यूएस की वैकेंसी थी उसकी कट ऑफ यहाँ पे बताई नहीं गई। इसका मतलब यह है कि ईडब्ल्यूएस के जो बच्चे थे उन सभी को जर्नल में ही काउंट करके ही ग्यारह गुना बच्चा बनाया गया है। समझ गए होंगे मेरी बात को आप सभी, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए कुक की कट ऑफ जो है मुश्किल से यहाँ पे अगर देखा जाए तो कम से कम बारह से पंद्रह नंबर बढ़ सकते हैं, इससे ज़्यादा बढ़ने की कोई उम्मीद नहीं है इस बार, ठीक है। फिलहाल आप मेरी बात समझ रहे होंगे और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। और आज की वीडियो हमारी यही तक थी, आखिर वीडियो हमारी यहाँ पे आती रहेंगी, जैसे यहाँ पे एक दिन भी Trade Test गुजरेगा तो मैं आप सबके लिए वीडियो जरूर लेकर आऊँगा, ठीक है। और क्या कैसे सेंटर पर हो रहा है इसकी वीडियो भी आप सबको इस चैनल पर मिलेगी। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।